हेलो बच्चों, आज हमारा question है, write the place value of the underlined digit, हमें place value find out करनी किसकी underlined digit की, अब देखो इसको देखेंगा, once, यह हमारा 10 है, यह 100 है, यह 1000 है, यह 10,000 है, भाई, जो 2 हमारा है, इसकी place के है, 10,000 की, हमें इसकी value निकालनी, भाई, place थो हमें पता लग गए, इसकी 10,000 की, तो 2 की जो place है, किसकी है, 10,000, तो 2 into कितना हो जाएगा, 10,000 हो जाएगा, और value इसकी हो जाएगी, 20,000, भाई, place इसकी 10,000 की है, और value कितनी है, 20,000, ओके, अब देखो, once, ten, 100,000, इस 2 की जो place है, वो 1000 है, त 2 into 1000 हो जाएगा, और value क्या हो जाएगी, 2000 हो जाएगी, ओके, क्योंकि इसकी place क्या है, 1000 के, तो value 2000 हो जाएगी, ऐसी 7 की निकालनी, मुझे, क्या है, once 10 में, ये 10 में, value कितनी है, place क्या, 10 की है, value 7 into 10, कितनी हो जाएगी, 70 हो जाएगी, जो को place इसकी 10 थी, और value कितनी थी, 70, इ भाई 9 की जो place है thousand के, तो 9 into कितना हो जाएगा, 1000 multiply कर दो, कितना जाएगा, 9000 हो जाएगा, ओके, भाई 0 की निकालने, 1, 10, 100,000, 10,000, इसकी 0 की जो place है, वो 10,000 के, 0 into 10,000, भाई value हो जाएगी, 0, 0 का किसे भी multiply करो, आपका अंसर 0 आएगा, तो place तो 10,000 की थी, लेकित value कितनी है, 0 है, ओके, नेज़ देखो, हमें 4 की निकालने, भाई once पे, place भी once है, वो value कितनी हो जाएगा, 4 into 1, 4 हो जाएगी, value कितनी हो जाएगी, 4 हो जाएगी, ओके, ऐसी भाई, इस 1 की, one stands, 100,000, 10,000, लैक, इसकी value क्या, प्लेज क्या है, लैक की, value क्या हो जाएगी, इन्टो 10000, इसकी प्लेज, 10000 के वेल्यू इसकी 10000 हो जाएगी, ओके, देखो 7 की, 1 टैंस 100000 पर, तो 7 इन्टो 1000, तो कितने वजाएगी वाई, 7000 हो जाएगी, ओके,